आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पांच दिन पहले राजस्थान सिविल सर्विसेज का रिजल्ट आया। हमारे सीनियर फैकल्टी ऋषि पांडे ने भी, ऋषि सर ने भी, जो क्लासेस लेते हैं आपके लिए, डेली लेक्चर्स आते हैं, उनके ऑल इंडिया रैंक ट्वेंटी आई, उनका लेक्चर कल अपलोड होगा, उनकी जर्नी। लेकिन दोस्तों इसमें एक कैंडिडेट थी Asha Kandra. Asha Kandra के बारे में मैं क्या बताऊं, जब आप इनकी स्टोरी सुनेंगे तो आप भावुक हो जाएंगे। ये एक इंस्पिरेशन है सबके लिए, ये एक प्रेरणा प्रेरणा है सबके लिए, मोटिवेशन है। इनकी कहानी से आपको ये पता चल जाएगा कि दुनिया में कुछ भी पॉसिबल, मतलब एवरीथिंग is possible, दुनिया में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। कोई भी ऐसी चीज जो आपको टफ लगे, जो आपको बहुत टफ लगे, जब आप पूरे दृढ़ निश्चय से उसको करने की कोशिश करेंगे, वो hundred and ten percent it is achievable. इनकी स्टोरी ये बताती है कि हम अपनी जिंदगी को परेशान रहते हैं कि अरे ये है वो हो है, बॉस ने डांट दिया, पैसा नहीं आ रहा है, लेकिन इन्होंने जो लाइफ जी है उसमें रहते हुए धैर्य संयम से काम लेते हुए इन्होंने वो कर दिखाया जो नामुमकिन था। इन्होंने जी तोड़ मेहनत की, इन्होंने ये बताया कि मेहनत से आप सब कुछ हासिल कर सकते हैं। जी तोड़ मेहनत की, सफाई कर्मचारी थी, सफाई कर्मचारी आप सपने में भी नहीं सोच सकते, बहुत मुश्किल है आपके घर में जो बाहर झाड़ू लगाता होगा वो कल आईएएस हो जाए, लेकिन ये Asha Kandra ने किया और ये इनका जज्बा है जो आज इनको आगे ले जा रहा है और आगे ले जाएगा। समाज में ऐसे लोगों की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो हम सल्यूट करते हैं इनको। तो भैया कमेंट बॉक्स में इनकी तारीफों के पुल बांधो जरा। तो हम इनकी कहानी देखेंगे। इन्होंने राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस निकाला है, सात सौ अट्ठाईस रैंक आई है। इनके दो बच्चे हैं और ये जोधपुर की सड़कों पे झाड़ू लगाती थी, सफाई कर्मचारी थी ये। कितना मुश्किल रहा होगा। जिस नगर निगम में ये काम करती है, आज उसी नगर निगम की ये ऑफिसर होंगी ये। दो हज़ार अठारह में वैकेंसी आई थी दोस्तों राजस्थान सिविल सर्विसेज की। राजस्थान सिविल सर्विसेज की जब वैकेंसी आई दो हज़ार अठारह में आई, तो एग्जाम जो है रिजल्ट उसका अब आया तीन साल बाद। बहुत था आरएएस का रिजल्ट लेके आओ, स्टेट गवर्नमेंट के जो एग्जाम होते हैं वैसे ही होता है, एक बार दे दिया रिजल्ट पता नहीं कब देंगे। इसी बीच इनको अपने बच्चों का पालन पोषण करना था, क्योंकि आठ साल पहले इन्होंने अपने हस्बैंड से, इन्होंने अपने पति से अनबन हो गई, डाइवोर्स ले लिया, तलाक। अब ये भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। आठ साल पहले इन्होंने डाइवोर्स लिया था। अब अगर हस्बैंड से आप डाइवोर्स लेते हो, अरे कैसे ले सकते हो, ज्यादातर तो पत्नी ऐसी में ही परेशान रहती है, लेकिन उन्होंने हिम्मत की, नहीं बनी, डाइवोर्स ले लिया। दो बच्चे थे और इन्होंने खुद से दो बच्चों को पाला है। यहीं से यह साबित होता है कि इनकी इनकी जो डिटर्मिनेशन, इनकी जो will power है, कुछ कर, कर गुजरने की चाह, वो कितनी ज्यादा है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी बच्चों के इनके ऊपर, लेकिन कभी भी सक्सेस के आगे आने ही नहीं दी।
तो आठ साल पहले इनका डाइवोर्स हुआ, 2018 में वैकेंसी है, इन्होंने एग्जाम दिया, प्री में प्री निकाल लिया इन्होंने, लेकिन प्रॉब्लम ये हो गया अब रिजल्ट अटक गया। आप मेंस भी था, मेंस भी था, लेकिन इसी दौरान सफाई कर्मचारी की भी वैकेंसी आई। अब भाई घर चलाने के लिए आपको जॉब तो करनी पड़ेगी ना, तो घर चलाने के लिए इन्होंने जॉब की। इन्होंने बताया कि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता, सारे काम बराबर हैं। इन्होंने वो काम एक्सेप्ट की। विश्वास करेंगे कि एक तरफ ये सुबह जा रही हैं, काम कर रही हैं, सफाई कर रही हैं सड़कों की, और सफाई करना तो सबसे बड़ा काम होता है दोस्तों। हम जो गंदगी फैलाती है ना, हम बल्कि बुरे हैं, हम गंदगी फैला रहे हैं, ये लोग साफ कर रहे हैं। तो सफाई कर्मचारियों को तो हमेशा सल्यूट करना चाहिए। एक समय पे दोस्तों बड़े बड़े ऑफिसर्स इनको आसपास भटकने भी नहीं देते होंगे, लेकिन आज ये ऑफिसर बन गई है। तो एक तरफ ये सफाई कर रही हैं, सफाई कर्मचारी, और दूसरी तरफ एग्जाम की तैयारी कर रही है, लगातार पढ़ाई करती जा रही है। बताती है कि मुझे टाइम नहीं मिलता था, नींद चैन सब खो दी, घर परिवार, फिर उसके बाद अपने बच्चों को देखना, फिर बाहर, फिर पढ़ाई, बड़ा मुश्किल था, लेकिन मैंने हार नहीं मानी। इनके दो बच्चे हैं, इनके दो जो बच्चे हैं, इनका जो बेटा है शेफ्स, वो ग्रेजुएट है, और इनकी जो बेटी है पल्लवी, आपको बता दूं कि she has qualified IIT JEE. और ये बताती हैं कि मैं चाहती हूं कि मेरे दोनों बच्चे जो हैं वो बहुत मेहनत करें और खूब पढ़ाई करें। तो वही है, जैसे ये है वैसे ही अपने बच्चे को बनाएंगे। अब दोस्तों ऐसा है ना कि ये जोधपुर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन नॉर्थ में काम करती हैं, और जैसा कि मैंने बताया 2016 में इन्होंने प्रिपरेशन करनी शुरू की थी। बहुत कुछ बताती हैं ये कि गिव अप नहीं करो। आप समझिए कि every human being have their own dreams, my children may have as well, और मैं उनको एक अच्छा इंसान बनाना चाहती हूं। वो बहुत बहादुर रहें और फोकस्ड रहें कि उनका ड्रीम जो है, उनका जो सपना है वो सच हो। और ये खुद भी बताती है कि मेरा भी सपना था कि मैं डिसेंट लाइफ जीऊं, लेकिन मैंने चैलेंजेस भी फेस किए। मैंने एक सैनिटरी वर्कर की तरह जोधपुर में काम किया, तो और इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है। ये बताती है कि I believe in the dignity of labour, मैं इसमें बहुत गौरवान्वित महसूस करती हूँ। कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। आपको बता दूं, जब ये काम करने जाती थी तो अपनी जो ऑफिस जो स्कूटी थी उसकी डिक्की में सिर्फ और सिर्फ किताबें होती थी, और जब भी इनको ब्रेक मिलता था, जब भी इनको वक्त मिलता था, ये काम करती थी, ये पढ़ाई करती थी। ऐसा था। राजेंद्र कांडरा कंडारा की ये बेटी है, जो कि अकाउंट्स डिपार्टमेंट राजस्थान गवर्नमेंट में ये काम करती है। और ये बताती हैं कि मैंने 2016 से आरएएस के लिए तैयारी करनी शुरू की, और हमेशा मुझे लगता था कि मैं आरएएस ऑफिसर जो है वो बन के दिखाऊंगी, और मैं बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट थी क्योंकि मैं बहुत मुश्किल था मेरे लिए, मैं काम करके आती थी, उसके बाद फिर पढ़ती थी, कई बार तो पूरी रात रात जगी हूं पढ़ने के लिए। अपने बच्चों को मैनेज करना पड़ता था, घर को मैनेज करना पड़ता था। सिविल सर्विस की प्रिपरेशन इतनी सारे टास्क के साथ बड़ा मुश्किल है, लेकिन यस मैंने फोकस किया। तो जो लोग बोलते हैं कि सर वर्क है, नहीं हो सकता बिना वर्क, देख लीजिए आपके सामने एग्जाम्पल है, सामने आपके एग्जाम्पल्स है। और ये टेम्पररी इंप्लॉय थी, she was also not a permanent employee, ये टेम्पररी थी। और जब आरएएस का रिजल्ट आया तो उससे 12 दिन पहले she was given a permanent position. अब इनको बहुत सारे ताने झेलने पड़ते थे, बहुत सारे ताने। कह रहे तू क्या कलेक्टर बनेगी, क्या बहुत, क्या बाप दादा में कोई बना है क्या कलेक्टर जो तू बनेगी, तुम्हारा काम झाड़ू मारना है, यही तुम्हें शोभा देता है। बताइए, ये ये इनको बोला गया है। जब भी मैं पढ़ाई करती थी बहुत सारे लोग हंसते थे मेरे ऊपर, काम करते हुए पढ़ती थी ना ये, जब भी ब्रेक मिलता था तो बहुत हंसते थे, बहुत मेरा मजाक उड़ाते थे। और यही ये बताती हैं कि जो पत्थर आपको मिलते हैं ना, उन्हीं पत्थर को इकट्ठा करके रास्ता बना लो। क्या बात है, यही क्रिटिसिज्म आपको बहुत आगे ले जाएगा। और आज वही लोग इनको बहुत बधाई दे रहे हैं, बधाई हो बधाई हो। हर कोई जोधपुर में, Jodhpur is very proud, in fact India is very proud. इन्होंने अपना काम बहुत ही निष्ठा से किया है, जो भी किया, और हमेशा फोकस करके किया है। और जोधपुर की मेयर कुंती देवड़ा तो इतनी ज्यादा उन्होंने पर्सनली बुलाया, गले लगाया और बोला कि मैं तो, हम सब बहुत ज्यादा इनके ऊपर गर्व है हमको इनके ऊपर, और ये इन्होंने हम सबको प्राउड you know महसूस कराया है ये चीज। अब ये बताती हैं, इन्होंने अपना मीन वाइल इन्होंने, हाँ एक और चीज की, इन्होंने अपना ग्रेजुएशन भी पूरा किया, बड़ी मुश्किल से अपना ग्रेजुएशन उन्होंने 2016 में पूरा किया और तब जाके ये आरएएस के लिए तैयारी करती रही। अब ये बोलती बोल बता रही है कि देखिए ज्यादा तो हमारी इंफॉर्मेशन अभी अवेलेबल नहीं है, इन्होंने बहुत इंटरव्यूज भी नहीं दिए, लेकिन जो है वो मैं आपके सामने बता रहा हूँ। हो सकता है थोड़ा बहुत कॉन्फ्लिक्टिंग मिल जाए, लेकिन जो भी जहां पे भी इन्होंने इंटरव्यू दिया है, जहां पे भी इन्होंने बात की है, कुछ न्यूज चैनल से डेटा उठा के, कुछ ऑथेंटिकेटेड वेबसाइट से डेटा उठा के, बट ये स्टोरी आपके सामने मेरे हिसाब से तो इनको हर जगह बताना चाहिए, इनको पूरी कहानी बताना चाहिए, क्योंकि ये कितनों को इंस्पायर कर देंगी। और मेरे भी कोशिश यही रहती कि इस तरीके की इंस्पिरेशनल स्टोरी आपके सामने लेके आया करूं। तो हर औरत जो लोअर स्ट्रेटा, ये अनुसूचित जाति से आती है, इसीलिए इनको बहुत ज्यादा इनका मजाक उड़ाया जाता था, बहुत उल्टी सीधी बातें बोली जाती थी। लेकिन जो समाज के नीचे तबके से आती हैं और जिनको अब ये औरतों के लिए बोल रही हैं, पतियों ने छोड़ दिया है, बिल्कुल भी निराश मत हो, कभी भी अपने सपनों को मत छोड़ो, तुम्हारा सपना हमेशा पूरा होगा। अगर मैं ये कर सकती हूं तो तुम भी कर सकती हो। सिर्फ मेहनत करो, धैर्य रखो और डेडिकेट, डेडिकेटेड रहो, एवरीथिंग विल बी गुड। तो ये इंस्पिरेशन है। Asha Kandra को हम सल्यूट करते हैं। मुश्किल भरा जीवन था, बहुत मुश्किल भरा, लेकिन डिस्पाइट ऑफ ऑल ऑड्स उन्होंने पढ़ाई की। बताती हैं कि एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इनके पिताजी और इनकी माताजी जब बता रही हैं, इनका उनका भी इंटरव्यू जब लिया तो बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड है इनका, तो इनकी माताजी रोने लगी कि मेरी बेटी ने बहुत सहा, और वो बस ये बोल के ही ब्रोक हो गई। परिवार से अलग हो गई, मतलब पति से अलग हो गई। नाइनटीन नाइंटी सेवन, उन्नीस सौ सत्तानवे में इनकी शादी हुई थी और आठ साल पहले इनका डाइवोर्स हुआ। बच्चे बड़े थे और घर भी चलाना था, मुश्किल था, लेकिन ये लगातार आगे बढ़ती गई। और ये बताती है कि एजुकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। पढ़ाई के बिना, शिक्षा के शिक्षा अगर आपके पास है तो आप सब कुछ कर सकते हैं। इंस्पायर होइए दोस्तों, कुछ करिए। अपनी प्रॉब्लम्स, रोना इट्स नॉट अ सोल्यूशन। रोना गाना जो हर कुछ कुछ लोग हमेशा रोते रहते हैं, उनको आप कुछ भी देंगे ना वो हमेशा रोते ही रहेंगे। वो लोग कुछ करेंगे नहीं, उनकी इतनी हिम्मत नहीं है, लेकिन वो रोएंगे। तो ये सब छोड़िए, आपके पास इस समय जो है उसको ताकत बनाइए और आगे बढ़िए, वरना तो हमेशा प्रॉब्लम्स आती ही रहेंगी। सरेंडर करिए। होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और आप इंस्पायर हुए होंगे, तो बिल्कुल इंस्पायर होइए, मोटिवेट होइए, जो भी आपको करना है करिए। ये दुनिया, समाज जो आपको एकदम नीचे गिराने की कोशिश करे, उसकी चिंता मत करिए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।